जैन दोस्तों आज मैं आपको रोड की ऊपर जो मार्किंग रहता है थर्मो प्लास्टिक लेन मार्किंग रहता है उसके बारे में पताने वाला हूं उसका इस्पेसिपिकेशन क्या है रोड यूजर्स को कैसे समयना चाहिए उसका मतलब क्या रहता है हर एक चीज़ बताएंगा और उसको मार्किंग कैसे करते हैं उसके बारे में भी समझाने वाले हैं तो आए यह देखिए अभी जो लेन मार्किंग हुआ वाला है अपना डीवियम रोड के उपर में हुआ है ज उसमेंगे 6-meter का लेन रहता है और 3-meter का इंटरवल और त्री मीटर का लेन और 6-meter इंटरवल यह हैं ऐसे अलग अलग location पे रहता है तो उसका अब अलग मंतलब भी तो वीक्तिंग तो इसका 150 अमम है और इसका जो थीकनेस है 2.5 अम रहता है और इसकी उपर में आप देख प दोन निलता है कि यहां तक हमारा लेन खतम हो गया इसके बाहर नहीं चलाना है गाड़ी और इसके बाद में देखिए आप यह जो है सेंटर लाइन है सेंटर लाइन में कैसा रहता है आप देख पा रहे होंगे यहां पर डोटेट लाइन है उसके जश्ट आगे कर वहाला जो है वहां से हमारा continuous line start हो गया है उसका मतलब रहता है कि आप उधर overtake और नहीं कर सकते हैं और continuous line compulsory मतलब कर लोकेशन में ही रहता है उसके बाद में जो भी हमारा straight portion रहता है वहां पर क्या रहता है three meter का lining रहता है और six meter का interval gap रहता है और जो बिल्टफ सेक्शन होई चल जाता है बिल्टफ सेक्शन में क्या होता है कि आपका जो लेन marking रहती है वह six meter का रहता है और गप जो रहता है और यह लाइनिंग अपना पूरा रोड मारने के लाइन मार्किंग होने के बाद में यह इसके बाद में हमारा सेप्टिक आइटम रहता है जो यह स्टर्ड रहता है और यह हमेशा अपने को लाइनिंग सज्जर्ट शिपका के बाहर में मारना रहता है जिससे क्या होता लेन मार्खिंग का आपना जो वीजिबिलिटी है वो डिस्टर्ब नहीं हो और कंटिनुवस वीजिबल मिले नाइट झायल मिले वीजिबल नहीं होता है